So hello everyone, welcome to Abhimanu IAS number one platform for your CSAT preparation. देखिए आज मैं कुछ पढ़ाऊंगा नहीं, आज मैं एक आपके साथ ऐसे टॉपिक, ऐसे विषय पे बात करना चाह रहा हूँ जिसकी बहुत सारी क्वेरीज आ रही है मेरे पास कि सर अब टाइम कम बचा है, है ना, कैसे तैयारी करें, कहाँ से तैयारी करें और क्या चीज़ें हम पढ़नी चाहिए। इन मुद्दों को लेके आज मैं आपके सामने, और ज़्यादा बड़ी नहीं, छोटी सी वीडियो रहने वाली है, बट ये बहुत फ्रूटफुल वीडियो रहने वाली है। बहुत कुछ इस वीडियो में जानेंगे हम छोटे छोटे पॉइंट्स के माध्यम से कि किस तरीके से हम अब अपनी तैयारी को और अच्छे तरीके से लेके जा सकते हैं और क्या हमें करना चाहिए। <clears throat> समझ आई बात? तो चलिए फटाफट वीडियो की तरफ चलते हैं। पहले उम्मीद करूंगा लाइक शेयर सब्सक्राइब आपने कर दिया होगा और प्लीज़ <clears throat> इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और भी स्टूडेंट्स का भला हो सके और वो भी अच्छे से तैयारी कर सकें। csat में एक भी बच्चा फेल ना हो इस बार, जो पढ़ने वाला बच्चा उसकी बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। चलिए टारगेट UPSC CSAT 2024, मतलब टारगेट तो बेसिकली हमारा ये भी csat 2024 को अच्छे से हम जल्दी से कैसे क्रैक करें और अब जो टाइम बचा उसको कैसे हम यूटिलाइज करें <clears throat> कि हम अच्छे से इसको कर सकें, ठीक है ना। मेन हमारा मोटो क्या है कि हमें क्वालिफिकेशन करनी है, ठीक है, अच्छे नंबर से क्वालिफाई करना है ताकि हमारा जो प्रीलिम्स के बाद डर खत्म हो जाए और हम आगे जाके तैयारी अच्छे से कर सकें, यही है बेसिकली। चलिए इसमें देखो पहला पॉइंट क्या है मेरे पास। चलिए I think this is my first point. Yes, कोई मिस नहीं हुआ। UPSC CSAT एग्जाम एनालिसिस। सबसे पहले देखो हम ये देखेंगे कि यूपीएससी 2023 का जो हमारा एग्जाम हुआ था, one of the toughest exam अभी तक माना गया है कि csat का एग्जाम इससे टफ अभी तक नहीं आया, और उम्मीद करूंगा इससे टफ आए भी ना, ताकि आप और अच्छे से मतलब आगे की तरफ बढ़ सकें, क्योंकि ये एक ऐसा एग्जाम बन चुका है कि बच्चों को लगता है कि बहुत ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है। एक्चुअली आपको क्वालिटी का पढ़ने की ज़रूरत है, आपको क्वांटिटी का नहीं पढ़ना, आपको कम पढ़ना है बट अच्छा पढ़ना है। इस एग्जाम की डिमांड अब ये है, वो आपसे नॉर्मल नंबर सिस्टम के क्वेश्चन नहीं पूछ रहे हैं, वो आपसे घुमा फिरा के नंबर सिस्टम के क्वेश्चन पूछ रहे हैं। लैंग्वेज बेस्ड बेसिकली 2023 का जो पेपर था ना, वो क्या था, लैंग्वेज बेस्ड मेरे पास क्वेश्चन कि लैंग्वेज को पकड़िए क्वेश्चन की, फिर क्वेश्चन रीजनिंग के क्वेश्चन अच्छे थे, इंग्लिश के क्वेश्चन ठीक थे, पर टफेस्ट क्वेश्चन जो थे वो आपके नंबर सिस्टम से थे। और वो भी क्या था, आपसे क्या मांगा गया था, कोर में आपसे नंबर सिस्टम पूछा जा रहा था। अब वो नॉर्मल आपसे यूनिट डिजिट नहीं पूछ रहा, वो तीन चार टर्म्स देके यूनिट डिजिट पूछ रहा है। तो चलिए देखते हैं कि किस चैप्टर से कितना आया था हमारे पास। बेसिकली 2023 की बात करते हैं। देखिए सबसे पहले टॉपिक्स की बात करें और नंबर ऑफ क्वेश्चंस, पहले टॉपिक है फिर नंबर ऑफ क्वेश्चंस है। PERCENTAGE से मुझे एक क्वेश्चन देखने को मिला, टाइम एंड वर्क से एक क्वेश्चन देखने को मिला। एजी से स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन थे, एक से दो क्वेश्चन एजी से था स्टेटमेंट के। मेंसुरेशन से दो क्वेश्चन थे आपके, नंबर सीरीज से एक था, सिंपल कंपाउंड से एक क्वेश्चन था, प्रोबेबिलिटी का एक क्वेश्चन था। स्टेटमेंट बेस्ड काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे, चार से पाँच हमारे पास स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन थे, ठीक है। वेन डायग्राम का एक क्वेश्चन था, नंबर सिस्टम के बीस प्लस क्वेश्चन थे, मतलब बीस के अराउंड अठारह उन्नीस के अराउंड थे क्वेश्चन हमारे पास। परमुटेशन कॉम्बिनेशन के छः, <clears throat> एलसीएम एचसीएफ एक और मेंसुरेशन के दो। मेंसुरेशन के शायद ये टू डी का क्वेश्चन होगा, ये थ्री डी का कुछ ऐसा होगा, ठीक है। तो तकरीबन तकरीबन पैंतीस से चालीस क्वेश्चन जो आपके एप्टीट्यूड के आए थे वो ये थे, ठीक है। तो इनको कैसे कवर करना है, क्या कवर करना है और इस टाइम पढ़ना क्या चाहिए, बेसिक डिमांड ये है। तो चलिए देखते हैं जरा, ठीक है, आप लोगों की जो डिमांड आई थी देखते हैं। सबसे पहले what will be the safe attempt for exam, कि सेफ अटेम्प्ट क्या होगा। देखो अटेम्प्ट क्या होता है कि आपने कितने क्वेश्चन किए, है ना। जो अभी रिसेंटली स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं वो मेरे से यही चीज़ पूछ रहे हैं कि सर सेफ अटेम्प्ट क्या होगा, कि हम किस हिसाब से क्वेश्चन पेपर को अटेम्प्ट करें कि हमारी क्वालिफिकेशन हो जाए। देखो अटेम्प्टेशन नाम की ना चीज़ नहीं होती, चीज़ होती या तो क्वेश्चन आपके गलत है या क्वेश्चन सही है। सपोज करो किसी स्टूडेंट ने, पहले भी मैं शायद डिस्कस कर चुका हूँ पॉइंट, किसी स्टूडेंट ने सत्तर क्वेश्चन किए तो उसके अटेम्प्टेशन कितनी हुई, सेवेंटी। उसके बाद भी अगर उसकी क्वालिफिकेशन नहीं होती तो इसका मतलब क्या, उसकी अटेम्प्टेशन तो थी बट एक्यूरेसी गलत थी, एक्यूरेसी नहीं थी उसके पास। तो आपके पास जो मैटर करेगा ना वो क्या करेगा, एक्यूरेसी। आपके पास एक्यूरेसी मैटर करेगा कि कितने क्वेश्चन आप एक्यूरेट कर रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चंस को स्किप, स्किप करने की आदत डालो। आप एक्चुअली कर देंगे, आप ढंग से मॉक टेस्ट सीरीज लगाते नहीं है, वहां पे आप अच्छे से परफॉर्म कर नहीं पाते, फिर सबसे बड़ी दिक्कत आती है। क्योंकि हमें क्या होता है कि हमें क्वेश्चन स्किप करने की आदत नहीं है, हमें क्या करना है, बस करना है, बस करना है, जैसी मर्जी जैसे चाहे तुक्का मारे जैसे मर्जी करे, हमें करना है। वो चीज़ यहाँ पे एप्लीकेबल नहीं है स्टूडेंट्स, समझिए इस बात को। तो सेफ अटेम्प्ट कुछ नहीं होगा, आपको सिर्फ और सिर्फ आपकी एक्यूरेसी के ऊपर काम करना है कि कितने एक्यूरेटली आप उन क्वेश्चंस को समझ पा रहे हैं, कितने एक्यूरेटली आप उनको अच्छे से मार्क कर पा रहे हैं। जरूरी नहीं है कि पांच क्वेश्चन, पांच जो अगले पांच क्वेश्चन होंगे सॉल्व हो गए, कि आप तो पांच में से एक भी सॉल्व ना हो, बट आपको दृढ़ संकल्प के साथ चलना, आपको एक मोटिवेशन अपने अंदर जगानी होगी कि नहीं पांच नहीं बने छठवां बनेगा, छठवां नहीं बना सातवां बनेगा। कई बार एग्जामिनर आपको पजल करने के लिए क्या करेगा, पांच क्वेश्चन बड़े डिफिकल्ट दे दिए कि स्टेटमेंट भी ना पड़ी जाए, और अगले दस क्वेश्चन बड़े इजी दे दिए। उन पांच क्वेश्चन ने आपको डीमोरलाइज कर दिया है, समझिए, उन पांच क्वेश्चन ने आपको डीमोरलाइज कर दिया और आपको क्या लग रहा है तो पेपर आता ही नहीं। यही दो हज़ार तेईस में फेलियर की सबसे बड़ा रीजन था। ये कोई ऐसा भी पेपर नहीं था। देखो हमने सारे, जब ग्यारह बजे की हमारी सीरीज आती है, हम उसमें सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, कर रहे हैं ना क्वेश्चन सॉल्व, और आसानी से हो भी रहे हैं, कितने सारे बच्चे जुड़ रहे हैं, व्यूज भी मेरे पास हैं, ठीक है। वहां पे स्टूडेंट से जब मेरी बात होती है वो एक ही बात कहते हैं कि सर पेपर तो ठीक था बट सर अटेम्प्टेशन सही ना करने की वजह से हमारे क्वेश्चन गलत हुए।
समझो इस बात को, इस बात को बड़ा डीपली सोचिए। अटेम्पटेशन ठीक नहीं थी, ये भी एक सबसे बड़ा रीजन था फेलियर का, कि हड़बड़ाहट में आंसर लगा दिया, नहीं ये लगा लो वो लगा लो, क्वेश्चन करना है बस क्वेश्चन करना है। प्लीज़ ऐसा मत करना। अब पहले जो कर लिया वो कर लिया, अब मत कीजिएगा। अब थोड़ा सा सेफ प्ले करो। कहने का मतलब क्या है, थोड़ा सा सेफ अटैम्प्ट की तरफ चलिए, यानी अपनी एक्यूरेसी के ऊपर काम करना आपको, कि आपको क्वेश्चन करना नहीं, आपको क्वेश्चन ठीक करना है। दोनों में बड़ा डिफरेंस है। क्वेश्चन करने का मतलब क्या, आपने ए बी सी डी कुछ भी लगा दिया, आपकी तरफ से वो क्वेश्चन डन हो गया, बट क्या वो क्वेश्चन सही है, that is the matter, that is the point to be noted at that time. क्योंकि याद रखिए आपके पास नेगेटिव मार्किंग भी है इस एग्जाम में, तो ये ना हो आप एक क्वेश्चन ठीक करें, क्वेश्चन गलत करें, बात वहीं की वहीं खड़ी हो फिर भी। ऐसा मत करना प्लीज। जो क्वेश्चन नहीं आता छोड़ दीजिए उसको, ठीक है। What will be the next point, what kind of practice do we need, हमें किस तरह की प्रैक्टिस चाहिए। अब इस टाइम पे आके ना हमें बेसिकली एमसीक्यू चाहिए, बट इसके पहले मैं कहूँगा चैप्टर बेस्ड, हमें चैप्टर बेस्ड तैयारी करनी होगी। उसके बाद हमें मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लगाने होंगे। चैप्टर वाइज क्यों बोला मैंने, हर चैप्टर के अगर आपने 50 क्वेश्चन, 40 क्वेश्चन, 30 क्वेश्चन, 30 से 40 क्वेश्चन अच्छे लेवल के किए हुए ना, तब आपको उस चैप्टर की क्लियरिटी होगी। बट जब 2 3 4 5 6 7 पूरा सिलेबस मिल के आएगा ना, वहां पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके मिक्स क्वेश्चंस काम आएंगे। उस पॉइंट पे आप क्या बोलेंगे कि मुझे अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की ज़रूरत है ताकि मेरे जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो। क्योंकि चैप्टर बेस्ड क्वेश्चंस आप कर लेंगे, नो डाउट, मुझे पता है हर बच्चा कर लेता है। प्रॉब्लम कहाँ क्रिएट होती है, जब टाइम एंड वर्क का भी क्वेश्चन दिया जा रहा है, जब स्पीड टाइम डिस्टेंस का भी क्वेश्चन आ रहा है, यहाँ से नंबर सिस्टम के क्वेश्चन ने बाउंसर मारी, यहाँ से एक और बाउंसर आ गई, परमुटेशन कॉम्बिनेशन की प्रोबेबिलिटी आ गया बीच में, तब, तब कहीं ना कहीं जाके एक जो स्टूडेंट है वो पजल होना स्टार्ट होता है। एक्चुअली में यहाँ पे मेन दिक्कत खड़ी होती है आपकी कि कैसे करें, क्यों करें, कहाँ करें। तो ये चीज़ समझिए आप कि किस तरीके से आपको चीज़ें लेके चलनी है। क्लियर होगी बात? तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी होगी, बट उसके पहले आपको थ्योरेटिकल पार्ट खत्म करना है, आपको चैप्टर बेस्ड भी करना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है मेरे पास, how many hours of study do we need to qualify. देखो अभी जिन बच्चों ने, मैं ये नहीं कहूँगा कि 10 घंटे पढ़ लो, 15 घंटे पढ़ लो, मैं ये भी नहीं चाहूँगा कि आपकी जीएस की तैयारी छिड़े, बट अब आप सिलेक्टेड से टॉपिक पे ध्यान दीजिए। Now selected topic and content, आप सिलेक्टेड से टॉपिक्स पे जाइए, अब वो टाइम नहीं है कि आप पूरे सिलेबस के पीछे भागें। देखो सीधी सी बात है, जो सच है वो मैं बता रहा हूँ आपको। अब तो सिर्फ मुझे ये करना है कि मैं क्वालिफिकेशन के लिए कैसे जाऊँगा, दैट्स इट। तो सिलेक्टेड आपको टॉपिक्स करने और थोड़ा सा अच्छा टाइप का कंटेंट करना है जो कि मेरे पास है, बट वो इस वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा सारी चीज़ें एक एक करके। सिलेक्टेड टॉपिक करने मुझे वो नहीं, ज़्यादा नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास इतना समय नहीं है। अगर मैं ज़्यादा करने के चक्कर में मैंने कहा जीएस को छोड़ दिया तो बहुत बड़ी एक दुविधा, परेशानी, एक बहुत बड़ी तंगी पैदा हो सकती है आने वाले समय के लिए, क्योंकि वो भी तो करना ज़रूरी है, उसको तो हम छोड़ ही नहीं सकते। छोड़ तो इसको भी सकते खैर, क्योंकि हमें नहीं छोड़ रहा। समझा की बात? चलिए नेक्स्ट क्या मेरे पास, how do we need to complete whole syllabus. देखो अब अगर मैं होल सिलेबस या कंप्लीट सिलेबस की बात करूँ ना, अब वो टाइम नहीं है कि मैं पूरे सिलेबस को करने में जाऊँ। जैसे कि मैंने पिछले पॉइंट में भी आपको बताया, अब टाइम है कि मैं सिलेक्टेड से सिलेबस की तरफ जाऊं। मैंने आपको 2023 की एनालिसिस दिखाई, वो किस लिए दिखाई? वो इसीलिए दिखाई कि आप लोगों को एक्चुअली में पता चले कि ज़्यादातर क्वेश्चन कहाँ से बन रहे हैं, कौन से चैप्टर से बन रहे हैं स्टूडेंट्स। उन चैप्टर्स को करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्रूशल आज के टाइम में। बिकॉज सपोज अभी थोड़े दिन पहले मैंने शायद लेक्चर में बताया था, एक स्टूडेंट से मेरी बात हो रही थी और मैंने पूछा, मैं कहा तैयारी कैसी है? He said sir science background से मेरे तो मेरा तो मैथ अच्छा है, हो ही जाएगी। मैं कहा चलो बहुत अच्छी बात है अगर आपकी हो जाएगी तो। तो मैंने पूछा, मैं कहा चैप्टर कौन से हैं? सिर्फ दो चैप्टर का नाम आया। बोला सर नंबर सिस्टम में थोड़ी सी दिक्कत है और परमुटेशन कॉम्बिनेशन में। अच्छा, मैंने कहा एक बात बताइए आप मुझे, टोटल कितने क्वेश्चन आ रहे हैं एप्टीट्यूड के? He said sir पैंतीस अठतीस चालीस के अराउंड। I said अठारह अठारह बीस क्वेश्चन आ गए आपके नंबर सिस्टम से, पाँच से छः क्वेश्चन आ गए आपके परमुटेशन कॉम्बिनेशन से, तो आप कहाँ पे हो? इसका मतलब सिर्फ आपकी बारह से पंद्रह क्वेश्चंस की तैयारी, बाकी के पच्चीस क्वेश्चन कहाँ हैं? बाकी जो पच्चीस से छब्बीस सत्ताईस क्वेश्चन आपके आ रहे हैं वो तो इन दो चैप्टर से ही आ रहे हैं। और प-, जो आप नंबर सिस्टम कर रहे हैं उसका यूज एलसीएम एचसीएफ में भी करेंगे आप, मतलब एलसीएम एचसीएफ और नंबर सिस्टम कई जगह इकट्ठा भी चल रहा है, तो ये भी आपको देखना पड़ेगा कि कैसे करना है। तो कोई साइंस बैकग्राउंड का स्टूडेंट हो, कोई नॉन साइंस बैकग्राउंड का स्टूडेंट हो, डजेंट मैटर, यहाँ पे सारे एक बराबर हैं, क्योंकि क्वेश्चन सब नए हैं और अच्छे लेवल के प्रश्न आपके पास आ रहे हैं। समझिए इस चीज़ को। तो ये चीज़ें अभी के अभी अगर आप कर लेंगे तो बहुत बेटर रहेगा एज कंपेयर टू के थोड़े टाइम के बाद। चलिए नेक्स्ट क्या मेरे पास, what are the important topics for UPSC CSAT 2024। <coughs> देखो सबसे पहले आपका नंबर सिस्टम, ठीक है, अगर मैं एप्टीट्यूड की बात करूं नंबर सिस्टम हो गया आपका, परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन हो गया, <coughs> ठीक है। डी आई से ज़्यादा क्वेश्चन आपको आ नहीं रहे तो इतना ज़्यादा टाइम मत लगाइएगा। हाँ, आपको बेसिक बेसिक स्ट्रक्चर पता होना चाहिए, ठीक है। आपका टाइम एंड वर्क हो गया, ठीक है। देन इसके साथ पाइप एंड सिस्टम भी करिए, मतलब time and work pipe and cistern करना ज़रूरी है। ये परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन है, कहीं समझ लो, ठीक है। उसके बाद आपका आता है प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है। ये कुछ मेजर से टॉपिक है। देखो जैसे हम अगर तेईस की भी बात करें, आपको यहाँ से भी अंदाज़ा लग जाएगा कि कौन कौन से टॉपिक्स हैं जो मुझे करना चाहिए। देखो एक चीज़ बहुत आसान है, क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है, मैं यहीं पे मार्क करूँ अगर सिंपल इंटरेस्ट, देखो कंपाउंड बेसिकली यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन आ रहा है। सिंपल इंटरेस्ट आसान है, बहुत रेयर है, बट जितनी बार भी पिछली बार क्वेश्चन आया ना, वो कंपाउंड इंटरेस्ट का आया। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन कौन से आपके अर्थमेटिक के क्वेश्चन, अर्थमेटिक के क्वेश्चन बेसिकली, ठीक है। वेन डायग्राम का भी नंबर सिस्टम नहीं छोड़ सकते आप, परमुटेशन कॉम्बिनेशन नहीं छोड़ सकते, एलसीएम एचसीएफ और मेंसुरेशन नहीं छोड़ सकते आप, टू डी थ्री डी दोनों। तो ये कुछ टॉपिक्स हैं, मैं बोर्ड पे चार्ट लेके इसीलिए आया हूँ ताकि जब मैं बताऊं तो आपको आंखों के सामने हो चार्ट। क्लियर आ गई बात? चलिए ठीक है, अब मैं बताऊंगा आपको कि कैसे सिलेबस कवर करना है। कि ये आप, मैंने आपको बता तो दिया सारा, ये चीज़ें मैंने सारी आपको बताई ना, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वगैरह, ये कैसे आप जल्दी कैसे कवर करना है, ये देखो, ये होगा एक क्रैश कोर्स से। Yes, this is crash course only for thirty five hundred, सिर्फ और सिर्फ पैंतीस सौ रुपये क्रैश कोर्स है। क्या मिल रहा है इसमें भी पूरा बोर्ड पे दिखाऊंगा, एक एक लेक्चर दिखाऊंगा, डेमो भी है हमारे पास। क्लियर? इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। क्लियर है? UPSC CSAT 2024, इसको अगर मैं लिखूं तो गलत नहीं होगा। Crash course only for thirty five hundred rupees. आप देखिए जरा इसमें क्या मिल रहा है आपको, पहले मैं आपको पूरा दिखाऊं उसके बाद बात करेंगे। <coughs> चलिए <coughs> abhipedia हमें करना है csat के लिए क्रैश कोर्स। क्लियर? चलिए वीडियो कोर्सेज देखिए, this is our crash course, सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी नाइन लेक्चर्स हैं, सिर्फ सिर्फ थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। देखिए क्या मिल रहा है इसमें, मिल क्या रहा है, क्यों मुझे करना चाहिए भाई, इसमें क्या मिल रहा है मुझे। देखो sixty two theory, twenty three M C Q, seventeen previous year और नाइन्टी वन माइक्रो टेस्ट, मतलब नाइन्टी वन माइक्रो टेस्ट भी मिल रहे हैं मुझे इसमें। कोई दुविधा हो ना, यहाँ पे नंबर डालिए और कॉल मी व्हाट्सएप कीजिए, इस क्रैश कोर्स के बारे में सारी डिटेल अवेलेबल है। देखो मैं एक चीज़ और बताऊँ आपको, यहाँ पे एक चीज़ रहेगी, अगर मैं इंग्लिश की बात करूँ ना students, if I talk about English, देखो आपको वन थर्ड क्वेश्चन चाहिए, छब्बीस से सत्ताईस क्वेश्चन चाहिए आपको क्वालिफिकेशन के लिए, इतने ही क्वेश्चन आपको इंग्लिश से आ रहे हैं। और मैं बता रहा हूँ आपको, वादा करता हूँ, जब आप क्रैश कोर्स की इंग्लिश कर लोगे ना, आपका क्वेश्चन नहीं छूटेगा। बता रहा हूँ मैं इंग्लिश का, इंग्लिश के कम से कम पंद्रह प्लस बीस के अराउंड क्वेश्चन करके आओगे, पंद्रह प्लस तो मिनिमम, क्योंकि अब इतना टाइम भी नहीं है कि अब सिर्फ इंग्लिश को ही पढ़े, बाकी भी पढ़ना है मुझे, जीएस पे भी ध्यान देना है, रीजनिंग क्वांट भी पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ आपके पास कितने लेक्चर्स मिल रहे हैं मुझे यहाँ, ठीक है, समझ आ गई बात? तो ये सब चीज़ें हैं जो आपको समझ आनी चाहिए। समझ आ गई बात? तो ऑलमोस्ट चालीस के अराउंड इसमें क्वांट के लेक्चर है, उन्नीस के अराउंड मेरे ख्याल इसमें आपके इसके लेक्चर्स हैं, रीजनिंग के हैं, और आठ से दस लेक्चर आपके इंग्लिश के मिलेंगे इसमें। समझ आ गई बात? तो अभी के अभी परचेज कर लो, क्योंकि आपके पास अब समय नहीं है, बहुत कम टाइम है। और ये क्रैश कोर्स आपको आ, क्या कहते हैं वो नीचे से ऊपर लेके जाएगा। कहने का मतलब क्या है कि आपको डिटेल में बताएगा, क्योंकि अब मेरे पास वो टाइम नहीं कि बहुत ज़्यादा डेप्थ में, इसमें बहुत अच्छे से क्वेश्चन करवाए हैं, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, सारे आपके इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इस क्रैश कोर्स में। क्लियर? तो प्लीज़ जुड़िए मेरे साथ, कोई डाउट हो तो मैं आपको नंबर बता रहा हूँ एक, इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। Number is nine five one triple seven one six five. इस नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। और कोई परेशानी हो तो प्लीज़ जुड़िए मेरे साथ, और सारे के सारे लिंक आपको देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you students, thank you.